गर्मी का मौसम चल रहा था और जंगल में एक ही तालाब था जिससे सभी पशु पक्षी पानी पिया करते थे। गर्मी के चलते बारिश न होने के कारण उस तालाब का पानी भी सूखने लगा था। रानी चिड़िया तालाब में पानी पीने आती है और तालाब में थोड़ा ही पानी था। वह कबूतर से कहती है, कबूतर भैया, तालाब में पानी तो थोड़ा रह गया है, अगर ये पानी भी सूख गया तो हम पक्षी पानी कहाँ से लाएंगे? क्यों ना हम ये बात सरपंच जी से कहें, हमें उनसे ये बात बतानी होगी, वो ही समस्या का हल निकाल। और चिड़िया और कबूतर सरपंच जी के पास जाते हैं। सरपंच जी, सरपंच जी, जंगल में तालाब की मात्रा बहुत कम हो गई है, अगर वो तालाब सूख गया तो हम सब प्यासे मर जाएंगे। सरपंच जी, आप कोई उपाय बताएं। सरपंच जंगल के पक्षियों को बुलवाता है। सरपंच की खबर सुनकर जंगल के सभी पक्षी वहां इकट्ठे हो जाते हैं। मैंने आप सभी को इसलिए एकत्रित किया है क्योंकि तालाब का पानी सूख रहा है। सब अपनी अपनी सलाह दें कि जंगल के पक्षी कैसे सुरक्षित रह सकते हैं। सरपंच जी, हम दूसरे जंगल भी तो प्रवास कर सकते हैं। नहीं नहीं सरपंच जी, दूसरे जंगल में जाकर हम कहाँ रहेंगे? वहाँ तो हमारे घर भी नहीं होंगे। सरपंच सबकी राय सुनता है। फिर कालू कौवा कहता है,
सरपंच जी, मैं तो कहता हूँ अभी तालाब में थोड़ा पानी है, हम सभी पक्षी मिलकर तालाब को बड़ा और गहरा कर लेते हैं और जब बारिश होगी तालाब में पानी ज़्यादा भर जाएगा और हम सबको पानी की कमी नहीं रहेगी।
सरपंच को कालू की सलाह पसंद आती है।
हाँ कालू, तुम सही कह रहे हो। आज से ही तालाब को बड़ा करना का बड़ा करने का काम शुरू कर दो और सभी पक्षी इस काम को करेंगे।
जंगल के सारे पक्षी इस काम को करने लगते हैं। मिलजुल कर काम करने से सभी पक्षी उस तालाब को बड़ा और गहरा कर देते हैं। ऐसे ही कुछ दिन निकल जाते हैं और गहरे बादल छा जाते हैं। तेज बारिश शुरू हो जाती है। सभी पक्षी बहुत खुश थे। अब तो कबूतर भैया, तालाब में पानी जमा हो जाएगा और बारिश के बाद पानी की समस्या नहीं रहेगी।
हाँ, कालू कौवे का उपाय काम कर गया।
दो दिन लगातार बारिश के बाद सभी पक्षी तालाब में जाकर देखते हैं। तालाब में इतना सारा पानी देखकर सभी पक्षी बहुत ही ज़्यादा खुश थे।
देखो पक्षियों, मैं तुम सबसे कितना समझदार हूँ। तुम सब मेरी बात माना करो, मैं सही सलाह देता हूँ। आई बात समझ में? जैसे सरपंच जी ने मेरी सलाह पसंद की।
ऐसे कई दिन निकल जाते हैं। गर्मी भी बहुत तेज़ हो गई थी। सभी पक्षी खुशी-खुशी पानी पीने लगते हैं और अपनी प्यास बुझाते हैं।